नमस्कार दोस्तों स्वागते हैं आपका इस टेडी फॉर्ट सिविल सेज में वीडियो को पूरा देखिए कोई भी आपका फीडबैक है कोई सजेसिंग है तुरंद वीडियो में कमेंट करके जरूर रता ही है अच्छा लगे तो वीडियो लाइक जरूर कर लिए और ऐसे वी नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका स्टेडी फॉर्ट सिविल सेज में आरो यारो पेट क्विज लगातार हम देख रहे हैं उसको कंटीनू करेंगे पिछले वीडियो अगर आप में तहीं देखे हो तो नीचे देखिए प्लेलिस्ट है उसमें लिंक्स दे रखे होंगे आप वहाँ से देख सकते हैं सबको ठिक और एडमिशन लेने के लिए भी वहाँ पे कॉन्टाक डिटेल्स दे रखी हैं आप उस पर कॉन्टाक करें पूरी इंफोर्मेशन आपको प्रॉवाइट की जाएगी तो बिना किसी देरी के फ्रस्ट कुर्शन से स्टार्ट करेंग जो नदी घाटिया हैं जो भी उसके विस्तरित भागों में पाई जाती हैं कथन बिल्कुल ठीक है और गुजरात के मैदानी लागों में भी देखेंगे तो इनकी मातरा मिलती है इधर राजस्थान वगेदर से होते हुए ठीक तो दोनों कथन हमारे ठीक हैं विकल्प C को होती है और फॉस्फोरस की मातरा जो है अधिक होती है तो दोनों स्टेट्मेंट आपस में इंटर्चेंज किये हुए हैं पोटाश की मातरा इसमें जो है यह अधिक होती है और जो आपका फॉस्फोरस है इसकी मातरा कम होती है तो इसमें सही दोनों नहीं है डीबिकल को कारण हुआ है और डक्कन का प्लेट्व जो है वेस्टन एडिया में आप मेजर रूप में आप इसको पाएंगे इसको रेगूर स्वाइल भी कहा जाता है यह आपको जानना चाहिए तो इस पर्टिकुलर आप्शन में सी को चुनेंगे यहां पर अभी आपको यह बात बताई गई है कि बिसाटिक लवा के पक्षय और अपरदन के करण किस मिट्टी का निर्माड हुआ है तो ब्लाक स्वाइल लाल मिर्दा का विकास वहां हुआ जहां क्या हुआ तो देखिए डक्कन का प्लेट्व आप जो देखते हैं उसके पूरवी भा काट का जो आप एडिया देखते हैं इसमें आपको रेट सॉयल की यहां पर प्रिजेंस मिलती है तो विकल्प हमारा यह वाला करेक्ट हो जाएगा फरस्ट आगे देखें कौन सा कथन सही नहीं है काली मिट्टी के समंध में है कि इसमें कपास के खिती जो है सबसे महत पूर होती है उप्युक होती है इस मिट्टी के लिए तो आप देखते हैं कि इंडिया में वेस्टन रीजिन में आपके जो यह स्टेट्स हैं जहां पर काली मिट्टी पाई जाती है तो कपास का प्रोडक्शन काफी अच्छा होता है तो यह कथनमरा बिल्कुल चीख है दूसरा ह काली मिट्टी में फॉस्फोरस नाइट्रोजन और जैव पदार्थों की अधिक्ता होती है यह गलत है अधिक्ता ने इनकी कमी होती है अगर हम अधिक्ता की बात करें तो इसल लाइम स्टोन आयरन मैगनेशियम अलूमिना यह सब तत्प जो है यह ज्यादा होते है तो दू दूसरा है कि इस मृदा में लौह ऑक्साइड और पोटाश की कमी होती है यह गलत है इन चीजों की अधिक्ता होती है इसके अलावा जैसे नाइट्रोजन है ना फॉसफेट कैल्शियम अब यह जैव पदार्थ जो हो है कैली जैव तो इन सब की अधिक्ता होती है और यह इ देख है आगे देखें किस राज्य में लाल तथा पीली मृताओं का विस्तार पाया जाता है तो चार विकलब आप देख रहे हैं तमिलनाडू करनाटक दक्षणडी महारास्ट्रा 36 गड इसके अलावा तिलंगाना के कुछ चेत्र आपका उडिशा के चेत्र और यह चोटा अब अलूवियल सॉयल यानि जलोड मृदा में कौन सी मुख्य फसले जो हैं उगाई जाती हैं तो यहाँ पे अलूवियल की सॉयल सोती में लिए पैडी, वीट, शुगर केन, पोटैटो है यह सब यह विकलब काली मृदा में किस पोशक तत्व की प्रचुरता होती है तो अभी उपर ही बताया था आपको कि पोटाश, लाइम, मैंगनेशियम है यह सबी मुख्य रूप से पाए जाते हैं विकलब D को चुनेंगे आगे देखें परवती मृदा के बारे में आपसे पूछा जा रहा है कि इसका विस्तार जो है किस शित्र में है तो आप देखेंगे यह बी विकलब जो है कश्मीर से अरवांचिल प्रदेश का जो एरिया है इसमें मुख्य रूप से आपको सेब, आलू, नाशपाती जो होती है यह फसले मिलेंगी और इसमें देखेंगे तो अधिक्ता किस चीज की होती है पोटाश और फॉस्फोरस है इन चीज़ों की हमने जलोड मृदा के बारे में आपको बताया था कि लगबग 40% के एरिया में वो भारत में पाई जाती है तो उसी क्रम में काली मृदा पूछ रहे हैं यह कितने प्रतिशत के भूछ शेतर में पाई जाती है तो इसका आकड़ा जो है लगबग 15.2 प्रतिशत दो कथन है आपके पास कौन सा कथन गलत है यह देख लेते हैं विक्षोग के एक स्थान से दूसरे स्थान तक चलने के प्रक्रिया को तरंग कहते हैं और दूसरा है कि कोई गती जो निश्य तंतराल के बाद पुनरा वृत्ति करती है आवर्ति गती खेलाती है तो periodic motion और wave की जो है यह definition है दोनों बिल्कुल दोनों ठीक है कोई नहीं गलत था इसमें none of the above यानि न तो एक और नहीं दो इसको चुनेंगे वेव में जैसे आप यह पढ़ते हैं कि वेव ऐसे कुछ आप इसको physics में देखते होंगे तो एक स्थान से दूसरे स्थान तक चलने की प्रक्रि है डीटेल में इसको देख लिजेगा और जैसे प्लैनेट का मोशन होता है तो वो क्या है आपका periodic मोशन का example हो जाएगा अब वेव के ही समंद में तरंगों को अगर हम जैसे मुख्य बागों में पढ़ते हैं तो यांतरिक तरंग पहला होता है तो उसके समंद में कौन सा कथम सही है देख लेते हैं यांतरिक तरंगे जो है किसी भौतिक माध्यम में ही संचरित होती है यानि कि जो हमारी ये ऐसे समझे है mechanical waves जो है उसके ट्रावल के लिए माध्यम की जरूत होगी है कोई physical माध्यम होना चाहिए ठिक दूसरा है कि water waves are example of mechanical wave जो हिंदी में लिखा जल की तरंगे या अंतरिक तरंग का उदारन है तो बिल्कुल ये छीक है जल में आपने देखा होगा कि जैसे कोई मा लीजे आपने कोई पत्तर फेक दिया तो अब ऐसे wave बनेगी उसमें क्या है ये अंतरिक तरंग का example है फिर जैसे spring होता है उसको खीचेंगे है तो उसमें जो गती होती है या फिर ये ध्वनी की तरंगे जो होती है ये सब example होता है इसी के तो दोनों ठीक है आगे देखिए अवरक्त किरणों की खोज इसमें से किस ने की थी इंफ्रारेड वेव्स की बात हो रही है तो जैसे बर्ड वार के टाइम पर है ना सिगनल से फेजने के दिशा में इसको एक तरीके से डिस्कवर किया गया ये विलियम हर्शल के दोरा विकल्प C हमारा करेक्ट हो जागा आज भी आप देखते हैं जैसे रिमोट वगएरा या तमाम तरह की चीज़ों में इनका जो यूज होता है इंफ्रारेड का तो ये सब इस example है C विकल्प को चुनेंगे आगे रेखे परा बैगनी करेड़ों में जो कि इसको हम पढ़ते हैं तो मुखे रूप से तीन जो भाग है उसमें विवाजित क्या आता है यूवी रेज ए बी और सी है तो उसी क्रम में यहाँ पे है कि यूवी रेज ए जो है उसकी तरंग दैर्ध है कितनी होती है तो देखे एक ही होती है 320 से 400 अनम तक तो यहां पे कहां मिल रहा है यह मैं डी आप्चन में मिल जा रहा है यह गरेक्ट हो जाएगा यूवी बी की बात कर लेते हैं तो यह 280 से 320 तक होता है और YOOVC जो होता है यह 100 से 280 तक वांते हैं इसको तो तीनों को इनको wavelength के हिसाब से ध्यान रखिएगा इनके usage क्या हो सकते हैं वो देख लिजेगा आप देख रेडियो तरंगे पृत्वी के किस मंडल से परावर्दित होती हैं तो atmosphere की जो हमारी layers होती है उसमें ये जो ionosphere है, ion मंडल ये reflect करता है long radio waves को जिसमें आपको देखते हैं radio communication और communication वाले जितनी चीज़े हैं इसी की वज़े से हो पाती हैं तो ये question कई बार वैसे भी पूछा गया है अलग-अलग group से हैं, तो ध्यान रखिएगा, important है ये अगला देखिए भारती reserve bank यानि RBI इसके बारे में बात हो रही, इसकी स्थापना कब होई थी तो RBI act बना था हिल्टन यंग कमिशन के recommendation पे 1934 में तो उसके आधार पे 1 अपरेल 1935 से RBI establish किया गया उस समय जो है इसको किलकत्ता में स्थापित किया गया था बाद में जो है 1937 में इसका मुख्याले जो है शिफ्ट किया गया कहां पे मुंबई में तो भरतमान में जो वहीं पेस्ती थे इसको भी ध्यान रखिए हाली में भजन सुपोरी का निधन हुआ इनका नाम important है तो वह किस वाद्दी इंतर में पारंगत थे तो ये काफी famous player थे संतूर के संतूर वादक हाली में कृष्ण कुमार कुमाथ सुरी है कुनाथ है इनको आप जो है short form में जानते हैं केके के नाम से इनका हाली में heart attack आगया था इनको तो इन्होंने किस भाष्या में गाने गए यहां पर यह पूछा जा रहा है तो हिंदी में तो क्यार popular थे ही इसके अलावा तमिल, मराथी, बेंगॉली इसके अलावा कंणड, असमिया इन सब languages में सब एब में गाया है इनोंने all of the एब इसको चुनेंगे अब भजन सोपोरी के बारे में भी हमने उपर भी देखा था कि संतूर वादक है यह प्रसिद्ध इनका निधन हुआ हाल में तो उनके समंद में दो कथन हैं कि भारती शास्त्री संगीत के सूफियाना घराने से तालुक रखते थे यह भी ठीक है और इनका जन्म उत्तरी कश्मीर के सोपूर जिले में हुआ था तो यह भी ठीक है कतन दोनों सही हो जाएंगे आगे देखे कॉटिल लेके अर्थशास्त्र में वराडित पढवा अध्यक्ष होगा तो किस विभाग के अध्यक्ष होते थे तो पहले भी हमने देखे यह काफी अध्यक्ष जो थे यह किस विभाग के अध्यक्ष होते थे तो यह होते थे आपके Head of Commerce Department है ना B को चुनेंगे अब जैसे इनकी भी बात करे Head of Excise Department है ना जो आपकारी विभाग है उस समय का तो उसको सुराध्यक्ष बोलते थे ठिक Head of Agriculture जो होता था तो उसको बोलते थे सीताध्यक्ष Head of Mint यानि कि जो टकसाल जहां पर सिक्के डाले जाते थे उनको क्या बोलते थे तो उनको लक्षणाध्यक्ष करके टर्म होता था यह बोलते थे अभी देखें सुराध्यक्ष के बारे में आपको बताया था तो कौन साइस में से सही हो जाएगा यहां पर देखीजे अब लेटरे रिसोर्स जो एक था मेगस्थनीज के द्वारा लिखी गए उनकी पुस्तक इंडिका है ना मौरे प्रशाशन के समंध में जो नगर व्योस्ता की जानकारी के हिसाब से इन्होंने नगर के प्रशाशन में कितनी समित्यों का वर्डन किया है यह पूछ रहे हैं तो कुल 6 ऐसी समित्यों के बारे में यह उलेक करते हैं जिनका कारे जो है अलग-अलग कारे मतलब देखना होता था अब देखे पार्टली पुत्र नगर का प्रशाशन कितने सदस्यों के समूं के द्वरा किया जाता था तो यह सिटी अड्मिनिस्ट्रेशन था उस समय तो उसमें कुल ऐसे ग्रूप आफ पीपल के लिए ग्रूप मेंबर्स है उनकी कुल संख्या होती थी 30 इनकी द्वरा ये चीज़े की जाती थी इसमें देखे कौन सा कथन अब सही है तो मेगस्थनीज ने इंडिका में पार्टली पुत्र के नगर प्रशाशन का वर्डन किया है तो यह अभी हमने देखी लिया उसके सम्मंद में कई सारे क्वेशन और राजा का नियाले जो होता था मौरेकाल का सर्वोच नियाले होता था तो जो किंग होते थे सबसे मतलब सर्वोच जो अथौरिटी होती थी जस्टिस की दिशा में वही होते थे दोनों कथन ठीक है आगे देखें कौन सा कथन फिर से सही पूछा जा रहा है आपसे कि मौरेकाल में सौ गाउं के समू को संग्रहन कहा जाता था तो अड्मिनिस्ट्रेशन के दिशा में जिसे प्रांत और नगर चोटी-चोटी काईयों में यह सब चीज़े डिवाइड होती थी तो उसी क्रम में जो सौ गाउं का एक समू कलेक्टिवली रिफर किया था उसको संग्रहन कहते थे बिल्कुल ठीक बात है यह और अभी हमने कुछ अध्यक्षों के बारे में भी उपर रेखे थे और काल में जो कर होते थे उनके संबंद में कौन सा युगम गलत है तो देख लेते हैं इसको भी उदक भाग जो है यह गलत हो जाएगा यह बेसिकली उदक भाग जो सिचाई पर कर लगता था इरिगेशन टैक्स कह लिजे उससे संबंद है अगर एनिमल टैक्स की बात करें तो इसको बोलते थे ब्रज आगे देखें कौन सा कतन सही है फिर से तुमौरे बंच की स्थापना चंद्रगुप्तुमौरे ने चाड़क की मदद से की थी यह कतन बिल्कुल ठीक है कोटी लेनी को कहते है और दूसरा है कि चंद्रगुप्तुमौरे का जन्म तक्षिला में हुआ था यह गलत है इनका जन्म जो है एक कुसुम पूर नामकस्तान था पाटली पुत्रियानी जो वर्दमान का पटना है यहां पे हुआ था तो सही है सिर्फ एक कौन सा कतन इसमें सही नहीं है फिर से देख लेते हैं अब बिंदुसार के बारे में बात हो रही है ठीक तो बिंदुसार जो है चंद्रगुप्त मौरे और दूरधरा का पुत्र था तो इनके पिता और मता का नाम यह था यह बिल्कुल कतन ठीक है दूसरा है चीनी लेखको के नहीं युनानी जो लेकर थे इनके द्वारा कहा गया है इसका अर्थ होता था क्या ये शत्रो का संहारक है शत्रो का हत्यारा कहे लिजे तो कथन सही नहीं है दूसरा आगे है भारत के संविदान में सरकार की संगी विवस्ता किस देश से ली गई है तो हम अपने इंडिया में पार्लेमेंटरी फॉर्म आफ गर्मेंट जो है सिस्टम फॉलो करते हैं जो हमने लिया है कहां से ब्रिटेन से अब संविदान का अनुच्छेद जो 74 है किस विशह से सम्मंद देश है तो भाग 5 में अनुच्छेद चौतर जो बताता है आपके ये अगर इनके नियुक्ति की बात करें तो ये भी जानते रही है अनुच्छेद 75 जो है वहां पे इनके नियुक्ति कारिकाल जो responsibility है इन सब चीज़ों के बारे में बात होती है आगे देखें नियुक्ति में से कौन सा कथन गलत है तो बड़े ध्यान से देखीगा आपको लगता होगा प्रधान मंतरी का कारिकाल 5 साल का निश्चित है परंतु ये गलत है वो क्या होता है जब तक उनको लोग सभा में या आसे समझे कि उनको विश्वास मत प्राप्त है उनको support majority मिला हुआ है जो हमें minimum number of requirement होती है सरकार बनाने की तब तक वो अपने पद पे होते हैं ठिक और उसी के करम में दूसरा statement है कि अगर वो अपना विश्वास मत खो देते हैं यानि कि जो no confidence motion आता है अगर वो पास हुज मिला हुआ है सदस्यों का तब तक वो अपने पद पर प्रधान मंत्री होते हैं तो दोनों कथन हमारे ठीक हैं गलत इसमें कुछ भी नहीं है अब केंद्री मंत्री परिशद में कौन शामिल होता है तो composition इसका ऐसे कुछ होता है council of ministers संग्या आप दी जाती है तो मुख्य रूप से कौन है प्रधान मंत्री जो लीड कर रहें council of ministers को तो उसमें कुछ cabinet ministers होते हैं कुछ minister of state होते हैं कुछ minister of state independent charge होते हैं कुछ voice ministers की भी creation की जाती है तो सब ही इसमें शामिल होते हैं इन चीजों को quality में detail में देखते रही है ये भी आपको उपर बताया था कि जो council of ministers हैं उनके नियुक्ति, करेकाल, उत्तरदाइत, शपत एवं वेतन बत्तो काउले कहां पर है तो ये अनुच्छेत 75 में है अगला है कि आमला ताप विद्यूत परियूजना उत्तरदेश के किस शहर में स्थित है तो ये पहले भी UPPSC कई बार पूछा हुआ है इसको बरेली में स्थित है ये उत्रप्रदेश में स्थित्थ कुछ और हमारे जो ताप विद्यूत परियोजना और विद्यूत्ग्री हैं तो कौन सा उस अंदर्व में सही सुमेलित नहीं है ये बताना है तो ओबरा ताप विद्यूत्ग्री कानपूर लिखा है ये गलत हो जाएगा ये सोनभधर में इस्तित है ठीक बाकी के विकलब ठीक है ने पढ़ के देख लीजेगा कहाँ पे क्या इस्तित है अगला है कि मेजा ताब विद्धुद्ग्री उत्तरप्रदेश के किस शहर में इस्तित है तो NTPC के दोरा इसको बनाया गया और ये है प्रयाग राज में अगला है कि मुख्यमंत्री मितान यूजना 2022 किस सरकार के दोरा चलाई जा रही है तो इसको लांच किया गया है इसमें आपका 36 गड़ में विकल भी हमारा करेक्ट हो जाएगा मई 2022 में वहाँ के जो CMA भुपेश पघेल उन्होंने इसको लांच किया और समंदित ये यूजना जो है इसका विशा ये है कि इस यूजना के तहए तो जैसे ये आपके आपके ओफिशल डॉक्यमेंट्स होते हैं ये यूजना किस राजिकी सरकार के दोरा चलाई जा रही है तो इसको अपरैल 2022 में दुबारा शुरू किया है मद्यप्रदेश की सरकार ने विकल्फ हम D को चुनेंगे इसमें इसका एम जो था कि जो मद्यप्रदेश राजिके यूथ हैं वो अपने देश के जो ये बॉर्डर्स हैं उस पे सेक्योर्टी को मतलब एक तरीके से बढ़ाने के लिए आर्मी और पैरा मिलिटरी फोर्स जो है उसको जोईन करने के दिशा में उनको अवेर करना है और इस तरीके की चीजों को आगे बढ़ाना है तो ये उदेश के साथ मातुझे प्रडाम यूजना चलाया इन्होंने मालवी मिशन से समंदित कौन सा कथन सही है ठिक तो ये मिशन रेल मंतराले के दोरा चला जा रहा यही गलत है सिक्षा मंतराले ने शुरू किया था इसको मई 2022 में जिसमें उदेश ये है कि सिक्षण रख के विकास के लिए देश भर में सक्षम इकोसिस्टम तैयार करना यह इसका मुख्यों देश है स्पेशली जो यह ओकुछ सिक्षड संस्तान है उनमें इनका जो टार्गिट था उसके लिए इसको चलाया गया और तूसरा है कि यह महीने भर का ओप्रेशन महिलाओं वह लड़कियों को मानव तसकरी से बचाने के उद्देश से चलाया गया तो इसको चलाया था इसमें मई 2022 के राउंड भार्ती रेलवे ने और अबजेक्टिव यहां पर ध्यान रखेगा तसकरी यानि कि जो जिस्म फरोशी है इस तरिकी के मामलों के उद्देश से इस चीज़ें की जाती है रेलवे से उसको समाप्त करना इसका मुख्या लक्ष था तो गलत इसमें नहीं है कुछ भी आगे देखें एक लाख निर्माड श्रमिकों के कौशल प्रस्रिक्षन के लिए निपुड पहल को किस मंत्रा ले के द्वारा चला जा रहा है तो ये आवास और शहरी वाला जो मंत्रा ले है न विकल्प बी टिक इन्होंने लांच किया था जून 2022 में जो ये आपका कंस्रक इसको चलाया गया आपको जड़ा ये बताना है हमें ये निपूर जो यहाँ पे लिखा है इसका फुल फॉर्म क्या है कॉमेंट करके बताईए इसके रूप में अगर हम देखें तो अग्रिकल्टर फॉरेस्ट्री कम्यूनिटी और अर्बन है ये तीनों ही होते है विकल्प हम डी को चुनेंगे परियावरण को संदक्षित करने के दिशा में ये चीज़ अगी जाती है तो यहाँ पे इसको ध्यान रखिएगा शहीद अश्फाक उल्ला प्राणी उद्यान किस शहर में स्थित है तो फ्रीटेम स्टरकल के संबंद में आपमें इनको पढ़ा होगा तो इनहीं के नाम पे एक जोलॉजिकल पार्क है गोरगपुर में उतरपदेश के गोरगपुर में विकल बी करेक्ट हो जाएगा ठिक तो आज के वीडियो में यहाँ तक रखेंगे सारे क्वेश्चन्स जो बताये गए हैं संबंदित फैक्ट को प्लीज कवर करिए और जो पूछे गए हैं क्वेश्चन्स कॉमेंट के मात्यम से बताइए अगले वीडियो मिलते हैं आपसे तब तक के लिए नमस्कार जेह हिंद